बात करूंगा उस आग के विषय में कि पवित्र आत्मा की आग क्या है, पवित्र आत्मा की आग क्या है, इस विषय में बात करूंगा। और पवित्र आत्मा की आग किस तरह से जलती रहेगी और कैसे प्रज्वलित रहेगी, इस विषय में हम बात करेंगे। सो, आज हम बात करेंगे पहला थिस्सलुनीकियों पाँच को उन्नीस, जैसे कि मैंने पढ़ा कि पवित्र आत्मा की आग को ना बुझाओ। सो, वो आग क्या है? हम अपने अंदर, जबकि हमारा शरीर पवित्र आत्मा का मंदिर है और पवित्र आत्मा का मंदिर है और पवित्र आत्मा इस शरीर में निवास करता है, और जबकि पवित्र आत्मा इस शरीर में निवास करता है, उस आग को जलाए रखने के लिए, जैसे कि यदि हम कोई आग जलाते हैं तो उसके लिए फ्यूल की ज़रूरत होती है, फ्यूल की ज़रूरत होती है और बिना ईंधन के आग नहीं जलती है। तो आत्मा का, आत्मा की आग जलते रहने के लिए आत्मिक ईंधन की ज़रूरत है। और वो आत्मिक ईंधन क्या है, आत्मिक फ्यूल क्या है, हम देखेंगे यिर्मयाह उसका उसका तेईस तेईस का मैं आपके लिए पढ़ता हूं। यिर्मयाह तेईस का उनतीस में कि परमेश्वर का वचन आग के समान है। आमीन। परमेश्वर का वचन आग के समान है और पवित्र आत्मा की आग बिना परमेश्वर के वचन के जल नहीं सकती। यदि आप चाहते हैं कि पवित्र आत्मा की आग ना बुझे तो उसके लिए जरूरी है कि पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा के द्वारा, ये पवित्र आत्मा के प्रकाशन के द्वारा, ये परमेश्वर के वचन के द्वारा निरंतर निरंतर वचनों को डालते रहें, अपने हृदय में वचनों को भरते रहें। यदि आपका हृदय, ध्यान से सुनिएगा, यदि आपका हृदय परमेश्वर के वचन से भरा हुआ नहीं है तो पवित्र आत्मा की आग बुझ जाएगी। पवित्र आत्मा की आग जलती रहेगी तो जलते रहने का मतलब है परमेश्वर की उपस्थिति बनी रहेगी। आग रिप्रेजेंट करता है परमेश्वर की उपस्थिति को, आग परमेश्वर के वचन को रिप्रेजेंट करता है। यदि आप चाहते हैं परमेश्वर की उपस्थिति आपके जीवन में बनी रहे तो एक बात आप याद रखें कि परमेश्वर का वचन जो आग है वो बना रहना चाहिए। जहां वचन की आग नहीं है वहां परमेश्वर की उपस्थिति नहीं है। बहुत से लोग परमेश्वर की उपस्थिति की खोज में रहते हैं, लेकिन वो परमेश्वर के वचन को पढ़ना नहीं चाहते हैं। वो चाहते हैं कि सिर्फ उपस्थिति हमें मिल जाए, और वो ढूंढते रहते कि हमें उपस्थिति क्यों नहीं मिली, हमने कुछ अनुभव क्यों नहीं किया। इसलिए नहीं किया क्योंकि उनके अंदर वचन की भूख और प्यास नहीं है। परमेश्वर का वचन खाली है, उनके हृदय में आग नहीं है। आग का मतलब है वचन नहीं है। यदि वचन रहेगा तो पवित्र आत्मा की आग जलती रहेगी। जैसे कि पुराने नियम में हम देखते हैं, लय व्यवस्था में भी लिखा हुआ है, कि वेदी की आग बुझने ना पाए। कहने का मतलब मंदिर में जो वेदी होती थी उसका आग जो है दिन और रात जलता रहता था, उसकी आग बुझती नहीं थी। और परमेश्वर के मंदिर के अंदर जो दीपक होता था वो भी दीपक कभी बुझता नहीं था। निरंतर याजक तेल डालते रहते थे ताकि दीपक जलता रहे। ओ हालेलुया। इन सारे वचन, इन सारे वचनों के द्वारा आज हम क्या सीखते हैं? आज हम सीख पाते हैं कि हम मंदिर हैं, हम परमेश्वर का मंदिर हैं। और ध्यान दीजिए, यदि आप, आप चाहते हैं कि परमेश्वर की उपस्थिति इस मंदिर में बना रहे तो परमेश्वर का वचन रहना चाहिए। यदि परमेश्वर के वचन से ये एक, एक या दो दिन का काम नहीं है, निरंतर निरंतर आपको अपने आप के अंदर अपने हृदय को परमेश्वर के वचन से भरते रहना चाहिए, क्योंकि परमेश्वर का वचन श-, मात्र शब्दों में नहीं है, वरन परमेश्वर का वचन सामर्थ्य में है, आत्मा में है। और उसमें लिखा गया है, यूहन्ना छह में, छह के तिरसठ में लिखा गया है कि परमेश्वर का वचन जीवनदायक है, परमेश्वर के वचन में आत्मा है और जीवन है। हालेलुया। परमेश्वर के वचन में आत्मा है और जीवन है, जो आत्मा की आग को बनाए रखता है। हालेलुया। इसलिए वचन आज, आज देखिए, आज एक आप चीज, ए, कुछ बातों को आप देख पा रहे हैं। क्या देख पा रहे हैं कि आज दस साल हो गया विश्वासी है, पंद्रह साल हो गया, वो कहते हैं कि हम विश्वासी हैं, लेकिन उनके अंदर पवित्र आत्मा की आग नहीं है। बहुत से लोग पवित्र आत्मा के विरोध भी करते हैं और कहते हैं कि हमें, हमने विश्वास कर दिया और विश्वास से ही उद्धार है, उनको पवित्र आत्मा की जरूरत नहीं है। सो जहां परमेश्वर का वचन नहीं, वहां परमेश्वर की आत्मा नहीं। और आज इसलिए चर्च मरा हुआ है क्योंकि पवित्र आत्मा की आग नहीं है। वो अभिषेक थे लेकिन आज उनके अंदर वो अभिषेक बना नहीं है। बना इसलिए नहीं है क्योंकि उन्होंने खुद वंचित हो गए हैं, या फिर उन्होंने अपने जीवन के वजह से, या फिर आ, वचन के वजह, वचन में वचन को अध्ययन ना करने के वजह से, वचन ना पढ़ने के वजह से, वचन ना ना सुनने के वजह से, और वचन को आ, कीमत ना देने के वजह से, वचन को प्राथमिकता ना देने के वजह से आज उनका जीवन सूखा हुआ है और निर्जीव बन गया है, मरा हुआ है। विश्वासी हैं, विश्वास करते हैं, लेकिन मरे हुए हैं और बीमारियों से भरे हुए हैं, दुष्ट आत्माओं से भरे हुए हैं, क्योंकि क्योंकि परमेश्वर का वचन जो आग है उनके जीवन में नहीं है। देखिए, हमसे ज़्यादा शैतान जानता है, शैतान जानता है कि किसके अंदर, किस विश्वासी के अंदर पवित्र आत्मा की आग जल रही है या नहीं। शैतान सोता नहीं है, वो देखता है कि पवित्र आत्मा की आग जल रही है कि नहीं है। इसलिए पौलुस पवित्र आत्मा के द्वारा कहता है कि पवित्र आत्मा की आग को ना बुझाओ। यदि पवित्र आत्मा की आग बुझ जाएगी तो तुम्हारा शरीर शैतान का मंदिर बन जाएगा।
आज दुष्ट आत्माओं का ये शरीर दुष्ट आत्माओं का घर बन जाएगा यदि पवित्र आत्मा की आग बुझ जाएगी तो। तो हम क्या करें, हम क्या करें, हम क्या करें कि पवित्र आत्मा की आग ना बुझे? हम क्या करें जिससे हमारी आत्मा की आग ना बुझे, पवित्र आत्मा की आग ना बुझे? उसका एक ही जरिया है कि आप परमेश्वर के वचन को अपने हृदय में हर दिन भरते रहिए। इसलिए कुलुस्से में लिखा गया है कि अपने हृदय को परमेश्वर के वचन से भरिए। देखिए, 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 आप वचन को, मैं सबसे कह रहा हूं, आप वचन को किताब की तरह मत देखिए, आप बाइबल को किताब की तरह मत देखिए, आप, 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 आप बाइबल को शब्द की तरह मत देखिए, आप बाइबल को आग के समान देखिए कि ये आग है। हालेलुया। आपके हाथों में ये आग है, आपके हाथों में ये आग है, और ये आग, आग निरंतर जो है आपके अंदर आपको डालते रहना है। मतलब आप अपने अंदर वचनों को नहीं, आग डाल रहे हैं। आग का मतलब है परमेश्वर की उपस्थिति को डाल रहे हैं। हालेलुया। आप शब्द मत देखिए, हालेलुया, किताब के समान इसको बाकी किताबों की तरह मत देखिए। ये किताब नहीं है, ये आग है। Hallelujah, thank you Jesus. और ये आग, ये आग आपकी आत्मा का दीपक है, आपके आत्मा का फ्यूल है, आपकी आत्मा का ईंधन है। हालेलुया। और ये प्रतिदिन जरूरत है, एक या दो दिन की बात नहीं है। जब तक आप जिंदा हैं इस पृथ्वी पर, तब तक ये आग आपको चाहिए। इस आग के बिना आप जिंदा नहीं रह सकते। इस आग के बिना आप मरे हुए हैं, क्योंकि इसी आग में उपस्थिति है परमेश्वर की, इस आग में जीवन है आपके आत्मा की। हालेलुया।
Hallelujah. Hallelujah.
इसलिए आज, आज से वचन को साधारण किताब के समान देखना बंद कर दीजिए। देखिए ये आग के समान अपने आप में अपना दृष्टिकोण बदल दीजिए, अपने आंखों को बदल दीजिए कि ये किताब नहीं है बल्कि ये आग है। हालेलुया। और जहां ये आग है, हालेलुया, यदि ये आग आपके अंदर बनी रहेंगी तो दुष्ट आत्माएं थरथराएंगी और कांपेंगी और आपके कंपाउंड से वो बाहर रहेगा, आपके जीवन से वो बाहर रहेगा, क्योंकि वो इस आग को पहचानती है।
Yes. Hallelujah.
Thank you Jesus, thank you Jesus,
Hallelujah.
hallelujah. <laughs> प्रभु की स्तुति हो। वो इस आग को पहचानती है, इस आग को पहचानती है। हालेलुया। इसलिए यूहन्ना बपतिस्मा दाता ने कहा था, मेरे बाद जो आने वाला है वो तुम्हें पवित्र आत्मा और आग से बपतिस्मा देगा। मतलब वो डुबाएगा, परिपूर्ण करेगा तुमको उस आग से, और वो आग परमेश्वर का वचन है। Hallelujah. Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. प्रभु की स्तुति हो। हालेलुया। आज यदि विश्वासी अपने अपने जीवन को परमेश्वर की आग से ना भरे, जो कि परमेश्वर का वचन है, तो वो मर जाएंगे, सूख जाएंगे और दुष्ट आत्माएं उनके अंदर वसेरा करेगी और उनको नष्ट करेगी।
Thank you Lord Jesus. इसलिए परमेश्वर का वचन आग है, परमेश्वर का वचन आग है और इस आग के द्वारा पवित्र आत्मा की आग जलती रहती है, अन्यथा वो आग बुझ जाएगी। हालेलुया। इसलिए आज मैं ज़्यादा कुछ आपको बहुत, अ, सारी बातें नहीं, परंतु कुछ चीज़ें जो आपके अंदर बनी रहनी चाहिए, ये दो बातें आपके अंदर बनी रहनी चाहिए। यदि आप चाहते हैं, ये काम आपका, मैं आपको सच कह रहा हूं, ये काम स्वर्गदूतों का नहीं है, ये काम परमेश्वर का नहीं है, ये काम आपका है, ये काम आपका है। ये जिम्मेदारी आपकी है कि पवित्र आत्मा की आग ना बुझे, इसकी जिम्मेदारी आपकी है, इसकी जिम्मेदारी आपकी है।
Yes.
ये जिम्मेदारी स्वर्गदूत की नहीं है, ये जिम्मेदार, जिम्मेदारी प्रभु की नहीं है, ये जिम्मेदारी परमेश्वर की नहीं है, ये जिम्मेदारी आपकी है। और ये जिम्मेदारी आपकी है कि पवित्र आत्मा की आग ना बुझे, इसकी जिम्मेदारी आपके कंधों पर है,
Hallelujah. Yes.
इसकी जिम्मेदारी आपके कंधों पर है। परमेश्वर के वचन के द्वारा, परमेश्वर के वचन के द्वारा जो आग है, इस पवित्र आत्मा की आग को निरंतर जलाए रखें, इस, ये जिम्मेदारी आपकी है। यदि आपको लग रहा है सूख जा रहा है या पवित्र आत्मा की आग बुझने वाली है, बुझ जा रही है चिंता के कारण, आ, परेशानी के कारण, बीमारी के कारण या फिर आ, आ, परिस्थिति, आ, परिस्थिति के द्वारा, तो मैं आपको कहता हूं फिर से परमेश्वर के वचन को उठाइए, फिर से परमेश्वर के वचन को उठाइए, फिर से एक और बार परमेश्वर के वचन को उठाइए। यदि आपको वचन पढ़ने का मन नहीं लगता है, यदि आपको वचन पढ़ने का मन नहीं लगता है, तो आप प्रार्थना करें, पवित्र आत्मा को पुकारें और कहें कि हे पवित्र आत्मा, हे पवित्र आत्मा, मुझे परमेश्वर का वचन का भूख और प्यास दे। मेरे अंदर भूख और प्यास नहीं है, मेरे जीवन, मेरा जीवन रेगिस्तान की तरह बन गया है, सूखा बन गया है। हालेलुया। पवित्र आत्मा को पुकारिए, पवित्र आत्मा आपकी सहायता करेगा, आपको वचन की भूख और प्यास देगा। आपको मालूम है कि परमेश्वर के वचन का लिखने वाला पवित्र आत्मा है और इसको समझाने वाला भी पवित्र आत्मा है, इसकी भूख और प्यास देने वाला भी पवित्र आत्मा है और इसको समझाने वाला, शिक्षा देने वाला भी पवित्र आत्मा है और प्रकाशन देने वाला भी पवित्र आत्मा है। हालेलुया। अब जिम्मेदारी आपकी है, जिम्मेदारी आपकी है, जिम्मेदारी आपकी है कि आप दिन रात, दिन और रात, दिन और रात परमेश्वर के वचन पर ध्यान दें, परमेश्वर के वचन पर ध्यान दें, परमेश्वर के वचन पर ध्यान दें, परमेश्वर के वचन का अध्ययन करें, परमेश्वर के वचन को पढ़ें, सुने, समझें, सीखें और पवित्र आत्मा की आग को जलाते रहिए। हालेलुया। आपको प्रार्थना करने, आपको प्रार्थना करने की जरूरत नहीं है परेशानियों के लिए, आपको प्रार्थना करने की जरूरत नहीं है बीमारियों के लिए, आपको प्रार्थना करने की जरूरत नहीं है दुष्ट आत्मा को भगाने के लिए। अगर ये आग जलती रहेगी तो अपने आप छुटकारा आएगा, अपने आप चंगाई आएगा, अपने आप सफलता आएगा, अपने आप उन्नति आएगा, अपने आप आएगा, क्योंकि ये आग लेकर आएगी।
Yes.
Oh Jesus, thank you. पवित्र आत्मा की आग जलती रहेगी तो आपके जीवन के हर एक मार्ग खुले रहेंगे, परमेश्वर के लिए, सफलता के लिए, उन्नति के लिए, छुटकारे के लिए, चंगाई के लिए।
Yes.
Thank you Lord Jesus. इसलिए यदि आप चाहते हैं कि पवित्र आत्मा की आग ना बुझे तो ये जिम्मेदारी आपकी है, ये जिम्मेदारी आपकी है। फिर से एक और बार परमेश्वर के वचन को उठाइए, फिर से एक और बार उस भूख और प्यास को मांगिए, क्योंकि ये आपकी आत्मा का ईंधन है, फ्यूल है, आग है। हालेलुया। जैसे कि वेदी की आग जलती रहती थी, और वो देखिए, याद, याद रखिए, बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छा, अ, प्रकाशन आ रहा है। देखिए, पुराने नियम के मंदिर में जो वेदी थी उसकी आग को जलते रहने के लिए किसको, कौन लोग जलाए रखते थे? क्या स्वर्गदूत जलाए रखते थे या परमेश्वर जलाए रखता था? बताइए, कौन जलाए रखता था? कोई भी एक जन बताइए।
याजक लोग।
यस, याजक लोग। हालेलुया। तो आज हम कौन हैं? आज हम कौन हैं?
याजक। याजक।
आज हम याजक हैं, आज हम याजक हैं, आज हम याजक हैं। और ये मंदिर, ये जो मंदिर यीशु ने अपने लहू से खरीदा है, इस मंदिर का याजक हम हैं और इस मंदिर का वेदी का आग जलाए रखना हमारा काम है।
Yes.
लकड़ियों से नहीं, लेकिन परमेश्वर के वचन से जलाए रखना है।
Yes, amen. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Thank you Jesus.
Oh, HolySpirit, धन्यवाद, HolySpirit. Hallelujah.
परमेश्वर का मंदिर का रखवाली आज हमें करना है पवित्र आत्मा के द्वारा। मैं एक वचन पढ़ना चाहता हूं, बहुत अच्छा प्रकाशन है इस वचन में। यदि आप ध्यान से सुनेंगे तो इस वचन के प्रकाशन को समझ पाएंगे। मैं आपके लिए पढ़ता हूं, आ, प्रेरितों के काम उसका 20 का 28 मैं आपके लिए पढ़ रहा हूं। प्रेरितों के काम 20 का 28। इसलिए तुम अपनी और पूरे झुंड की रखवाली करो। पवित्र आत्मा ने तुम्हें अध्यक्ष ठहराया है कि तुम परमेश्वर की कलीसिया की रखवाली करो जिसे उसने अपने लहू से मोल लिया है।
Yes. Yes.
आमीन।
Hallelujah. Amen.
<laughs> हालेलुया, प्रभु की स्तुति हो। अब देखिए, एक बहुत बड़ी बात है यहां पर अध्यक्ष जो है, अध्यक्ष को मैंने जब स्टडी किया तो बहुत सारे ट्रांसलेशन में सुपरवाइजर लिखा हुआ है और लिखा है रखवाली करने वाला, मतलब कि पवित्र आत्मा ने आपको रखवाला ठहराया है कलीसिया का।
Yes.
तो इसलिए आपको अपनी रखवाली करना है सबसे पहले, उसके बाद अपने झुंड की रखवाली करना है, अपनी कलीसिया की रखवाली करना है पवित्र आत्मा के द्वारा और परमेश्वर के वचन के द्वारा। आमीन, हालेलुया।
Amen.
तो इसलिए देखिए, यदि, यदि चरवाहा सोएगा तो शैतान घुसेगा, मतलब यदि चरवाहा सो जाएगा तो चोर घुसेगा और भेड़ों को चोरी करके लेके जाएगा।
Hallelujah.
Yes.
सो सो चरवाहा कैसे जागेगा? याजक को आज जागते रहना है, जागते रहना है और देखते रहना है कि वेदी की आग बुझ रही है कि नहीं। यदि बुझ रही है तो आपकी जिम्मेदारी है कि परमेश्वर का वचन जो आग है फिर से एक और बार जलाइए, प्रज्वलित कीजिए, फिर से एक और बार, फिर से एक और बार, फिर से एक और बार, ताकि पवित्र आत्मा की आग ना बुझे। हालेलुया। सो फिर से एक और बार प्रभु आपको आशीष दें इन वचनों के द्वारा जो अभी हमने पढ़ा। सो परमेश्वर आपको बर, बरकत दे सारी बातों के लिए। आ, फिर से एक और बार हम प्रार्थना करते हैं इन सारे वचनों के लिए जो अभी हमने सुना आज। आ, जो मैं फिर से एक बार रिपीट कर रहा हूँ, कौन कौन के कौन कौन से वचनों का आज हमने पढ़ा। पहला थिस्सलुनीकियों पाँच का उन्नीस, जिसमें लिखा गया है कि पवित्र आत्मा की आग को ना बुझाओ। किसी किसी Hindi Bible में लिखा गया है आत्मा की आग को ना बुझाओ। और, और हमने पढ़ा है यिर्मयाह तेईस का उनतीस, जिसमें लिखा गया है परमेश्वर का वचन आग है। उसके बाद हमने पढ़ा है उसके बाद हमने पढ़ा है प्रेरितों के काम बीस का अट्ठाईस में, जिसमें ये लिखा गया है आ, कि हम जो अपने और अपने झुंड की क्या करो, रखवाली करो, पवित्र आत्मा ने तुमको क्या ठहराया है, अध्यक्ष ठहराया है। और एक और वचन जो अभी मुझे जो मेरे, मेरे, मेरे मन में हृदय में आ रहा है वो ये है कि भजन संहिता में लिखा है, दाऊद ने कहा कि मैं अपने दूतों को धधकती हुई आग सा बनाऊंगा। Hallelujah, thank you Jesus.
Yes. Hallelujah.
तो ऐसे बहुत सारे वचन हैं जिसमें ये कहा गया है कि जो परमेश्वर के दूत हैं और परमेश्वर के दूतों को परमेश्वर स्वयं आग सा, धधकती हुई आग सा, धधकती हुई मतलब कि वो जलता रहेगा, मतलब जिसकी आग निरंतर बढ़ती रहती है, जो धधकता रहता है वो बढ़ता रहता है। तो परमेश्वर चाहता है कि आप यदि चाहते हैं परमेश्वर की उपस्थिति में बढ़ने के लिए तो कैसे बढ़ना है? वचन कहता है कि मैं अपने दूतों को धधकती हुई आग सा बनाऊंगा। तो वो जरिया है परमेश्वर का वचन जो आग है, उसी आग के द्वारा ही आप अपने आत्मा की आग को जलाए रख सकते हैं और कोई नहीं। और यदि आप देखिए, यदि आप देखिए, यदि आत्मा की आग जलती रहेगी तो कलीसिया जलता रहेगा,
Yes.
कलीसिया की आग जलती रहेगी, कलीसिया की आग जलती रहेगी, कलीसिया बुझेगी नहीं, कलीसिया सुस्त नहीं होगी, बीमार नहीं होगी, आलसी नहीं बनेगी। ये आग ना होने के कारण आज विश्वासियों का विश्वास सुस्त हो गया है, आलसी हो गए हैं, प्रार्थना का मन नहीं लगता, प्रार्थना की भूख नहीं है, प्रार्थना की प्यास नहीं है, वचन को पढ़ने का मन नहीं रहता है, काम और काम और काम और काम और काम में व्यस्त रहते हैं। क्यों? क्योंकि ये आग उनके जीवन में बुझ रही है।
इसलिए आज पवित्र आत्मा आप सबको सबको कह रहा है, ये मैं कहूंगा ये पवित्र आत्मा की ओर से एक चेतावनी है आप सबके लिए। और वो ये चेतावनी है जो पवित्र आत्मा कह रहा है कि आग बुझने से पहले उठ जाओ,
Yes.
आग बुझने से पहले उठ जाओ। यदि आग बुझ जाएगी उसके बाद फिर से उसको एक और बार जलाना नामुमकिन सा बन जाएगा। तो इसलिए पवित्र आत्मा की आग जलती रहनी चाहिए, जिसका जरिया है, माध्यम है परमेश्वर का वचन। हालेलुया। आइए हम प्रार्थना करें ताकि सब बातों में आ, परमेश्वर आप पर अनुग्रह करे, परमेश्वर आपको बरकत दे।
Yes.
Thank you Jesus. प्रभु आपकी स्तुति हो फिर से एक और बार सब बातों के लिए। हे परमेश्वर धन्यवाद, जिन वचनों के द्वारा तूने हमें बरकत दी, आशीष दी, हम धन्यवाद करते हैं।
Yes. Hallelujah.
जो लोग इस समय मुझे सुन रहे हैं उनके जीवन में मैं प्रार्थना, उनके जीवन के लिए मैं प्रार्थना करता हूं। हे पवित्र आत्मा फिर से एक और बार, फिर से एक और बार, फिर से एक और बार पवित्र आत्मा की आग से भर दे, पवित्र आत्मा की आग से भर दे।
Yes. Yes. हाँ प्रभु
सुनने वालों को पवित्र आत्मा की आग से भर दे।
मैं स्वीकार
हे पवित्र आत्मा आग से भर दे, आग से भर दे, आग से भर दे।
स्वीकारता हूँ, मैं स्वीकारता हूँ, मैं स्वीकारता हूँ यीशु के नाम
Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. पवित्र आत्मा की आग से, हालेलुया।
स्वीकारता हूँ।
हे पवित्र आत्मा फिर से एक और बार आग से भर दे, आग से भर दे, आग से भर दे। जितने भी लोग मेरी आवाज को सुन रहे हैं, हर एक की आत्मा को आग से प्रज्वलित कर दे। वचन की भूख और प्यास दे।
पास्टर जी आपका आवाज नहीं आ रहा है।
हालेलुया। वचन की भूख और प्यास दे, वचन की भूख और प्यास दे, वचन की भूख और प्यास दे, वचन की भूख और प्यास दे। हे पवित्र आत्मा, जो लोग मुझे सुन रहे हैं, वचनों की भूख और प्यास दे इन्हें। हालेलुया। वचनों की भूख और प्यास दे, ताकि जो लोग मुझे सुन रहे हैं उनकी आत्मा की आग ना बुझे यीशु नासरी के नाम से। हालेलुया। धन्यवाद हे परमेश्वर, धन्यवाद हे प्रभु, धन्यवाद हे प्रभु, धन्यवाद हे प्रभु, धन्यवाद आज के वचनों के लिए, ताकि हम निरंतर आज से ये हमारी रखवा, हमारी जिम्मेदारी है ताकि आत्मा की आग ना बुझे। धन्यवाद, तेरी स्तुति हो, सब बातों में तुझे महिमा मिले प्रभु। धन्यवाद हमारी प्रार्थना सुनकर उत्तर देने के लिए। यीशु नासरी।